will have to. इससे पिछले वीडियो लेक्चर में हमने हैज टू, हैव टू और हैड टू के बारे में जाना। ठीक उसी तरह से यहाँ पर हमारा टॉपिक है will have to. जब भी किसी वाक्य में करना होगा, किसी काम को करना होगा या किसी काम को करना पड़ेगा, इस तरह का सेंस आता है तो will have to का प्रयोग किया जाता है। और यहाँ पर भी हैज टू, हैव टू या हैड टू की तरह वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही प्रयोग किया जाता है। किस तरह से किया जाना है ये बात उदाहरण के माध्यम से इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे। आपको एक बात का ध्यान रखना है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। भले ही यहाँ पर आपकी modal Helping Verb में हैव का प्रयोग है, लेकिन वर्ब की क्रिया की हमेशा फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग ही इस तरह के सेंटेंसेस में किया जाता है, ये बात ध्यान रखनी है। आइए शुरुआत करते हैं कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से। उसे लड़ना पड़ेगा, उसे लड़ना पड़ेगा यानी उसे कोई काम करना पड़ेगा। क्या काम करना पड़ेगा? लड़ने का काम। लड़ना भी एक क्रिया है। और किसे करना पड़ेगा? उसे। तो सब्जेक्ट कौन है? वो। उस वो के लिए मैं ही या शी का प्रयोग कर सकता हूं। अगर वो कोई पुरुष है तो ही का प्रयोग, अगर वो कोई स्त्री है तो शी का प्रयोग। तो मैं मान लेता हूं कि यहां पर किसी पुरुष की बात हो रही है, उसे लड़ना पड़ेगा, ही will have to, और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। यहां पर क्रिया क्या है? लड़ना। लड़ने को कहते हैं fight. He will have to fight. Sandeep को जाना होगा। किसे जाना होगा? संदीप को जाना होगा। सब्जेक्ट कौन है? Sandeep. Sandeep will have to, और उसके बाद जाना होगा। क्रिया क्या है? जाना। जाने को कहते हैं go. Sandeep will have to go. Ayansh को आना पड़ेगा। Ayansh will have to come. मुझे कब जाना होगा? ये देखिए एक इंटेरोगेटिव सेंटेंस आपके सामने है। यहां पर सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली का यूज आप करेंगे। डब्ल्यू एच फैमिली है कब, कब को आप कहते हैं व्हेन. उसके बाद जैसा कि आप जानते हैं, आपने सेंटेंसेस के वीडियो लेक्चर्स में भी देखा और टेंसेस के सभी वीडियो लेक्चर्स में मैंने आपको ये समझाया था कि जब भी इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस का यूज किया जाता है तो डब्ल्यू एच फैमिली के तुरंत बाद हेल्पिंग वर्ब। और अगर आपकी हेल्पिंग वर्ब, जैसे यहां पर हेल्पिंग वर्ब आपकी है modal will have to, तो यहां पर होता क्या है कि जब एक से ज्यादा वर्ड्स के कॉम्बिनेशन से बनी कोई हेल्पिंग वर्ब आपके सेंटेंस में आती है तो इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के लिए उस हेल्पिंग वर्ब के फर्स्ट वर्ड को, यहां पर जैसे will have to है तो विल को आप उठाकर सब्जेक्ट से पहले यूज करते हैं डब्ल्यू एच फैमिली के तुरंत बाद।
आप कहते हैं when will I have to go, मुझे कब जाना होगा। When will I have to go. उसे किसके साथ पढ़ना पड़ेगा, किसके साथ, यहां पर डब्ल्यू एच फैमिली है विद हुम, किसके साथ। With whom will he have to study, हमें कहां खेलना पड़ेगा। Where will we have to play. तो करना होगा और करना पड़ेगा, इस तरह का सेंटेंस जब भी आपके सामने आए आप समझ जाइए यहां पर modal helping verb will have to का प्रयोग होगा।